आज हम बात करने वाले हैं आयरन फिस्ट सीरीज के सीजन वन के एपिसोड नंबर वन के बारे में। तो एपिसोड की शुरुआत न्यूयॉर्क सिटी में एक विकारी टाइप आदमी को दिखाने से होती है जो कि अपने सामने खड़ी एक बिल्डिंग को देख रहा था जो कि जैन इंटरप्राइजेस की बिल्डिंग थी। अब यह पास में खड़े एक आदमी से बोलता है कि दरअसल यह बिल्डिंग मेरी है। अब जैसे ही वह आदमी इसकी बात सुनता है तो वह इसकी हालत को देखने लगता है जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। इसीलिए बोलता है कि शायद तुम्हें इसे बेचकर अपने लिए कुछ जूते खरीद लेना चाहिए। बढ़िया आदमी इस बंदे की बात पर ध्यान ना देता हुआ इंटरप्राइजेज में घुस जाता है, जहां पर जाने के बाद यह रिसेप्शनिस्ट से बोलता है कि मुझे है रोड मिशन से मिलना है। जवाब में वह औरत बोलती है कि यह बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। इस पर वह आदमी अपना नाम बताते हुए कहने लगता है कि मैं डैनी ग्रैंड हूँ, टेंडलजायन का बेटा। और अभी बात को सुनने के बाद वह औरत किसी को फोन मिला दी है और डैनी लैंड को वेट करने के लिए बोलती है। पर इस औरत के होश बिल्कुल उड़ चुके थे। अब डैनी यहाँ पर इधर उधर की चीजों को देखने लगता है और साथ ही चाहिए भी पता चलता है कि इसकी कंपनी ने बहुत ज्यादा तरक्की कर ली है। अब यहाँ पर हम लोग एक कमर्शियल के थ्रू हेरोल्ड और सेंडल को देख पाते हैं जिन्होंने इस कंपनी की शुरुआत करी थी, जिसमें कि वंडरलैंड इक्यावन प्रतिशत शेयर का मालिक था और वही हेरोल्ड मिशन उनचास प्रतिशत शेयर कब देनी है। सब देख ही रहा था कि इतने में ही यहाँ पर दो जने आते हैं जो कि इसे भगाने की कोशिश करने लगते हैं। दरअसल उस औरत ने किसी और को नहीं बल्कि घाट को फोन करा था ताकि वह डैनी रेंट को यहाँ से भगा सके। पहले डैनी ने काफी ज्यादा समझाने की कोशिश करता है कि वह इसे इस तरह से धक्का ना दे, पर जब वह लोग नहीं मानते तो डैनी इन्हें बड़े आराम से मारता पीटता हुआ लिफ्ट हॉल में घुस जाता है और अंदर जाने के बाद वह कॉल को ब्लॉक कर लेता है क्योंकि इस तक कोई भी नहीं पहुंच सकता था, तो इसीलिए बड़े आराम से प्लॉट नंबर पचपन चाहता है जहां पर कभी है रोड में चमका ऑफिस हुआ करता था। वह पर पहुंचते ही सेक्रेटरी इसका नाम पूछने लगती है, लेकिन डैनी से कोई भी जवाब ना देता हुआ सीधा हेरोल्ड के ऑफिस में घुस जाता है जहां पर हेरोल्ड नहीं बैठा हुआ था। और अब इस बात को देखने के बाद डैनी काफी ज्यादा शौक होता है और इससे हेरोल्ड का पता पूछने लगता है, पर सामने बैठा आदमी उल्टा इससे यह सवाल जवाब करते हुए इसके बारे में पूछता है। अब यह दोनों आपस में बातें कर ही रहे थे कि इतने में ही यहाँ पर एक लड़की भी पहुंच जाती है, जिसे देखने के बाद डैनी बोलता है कि शायद तुम जो आए हो, और वह सामने खड़े लड़के से बोलता है कि तुम बोर्ड हो। अब इस बात को सुनने के बाद यह दोनों ही काफी ज्यादा शौक थे, पर यह दोनों से पूछते हैं कि आखिरकार तुम हो कौन। इस पर डैनी ने जवाब देता है कि यही बड़ी मैं हूँ, मैं बनी रहे। और इस बात को सुनने के बाद यह दोनों तो बहुत ज्यादा शौक होते हैं, पर बॉडी से बोलता है कि ऐसा नहीं हो सकता। डेरी टेंट पंद्रह साल पहले तेरह क्लास में मारा जा चुका है और अब तो उसकी उसकी पूरी फैमिली भी उसी प्लेन क्रैश में मारी गई थी। पठानी ने काफी ज्यादा समझाने की कोशिश करता है कि मेरी फैमिली मारी गई थी, पर मैं उसमें जिंदा बच गया था, पर वॉइस की बात को मानने के लिए जरा भी तैयार नहीं था। इसी वजह से डैनी से हेरल्ड का पता पूछता है। तब जॉय से बताती है कि बारह साल पहले हेरोल्ड भी कैंसिल से मारा गया और अब इस बात को सुनते ही डैनी के पैरों तले जमीन खिसक जाती है और यह सोचने लगता है कि आखिरकार अब यह क्या करें। इस पर बॉडी से बोलता है कि तुम्हें गली के भिखारी हो जो कि हमारा दोस्त बनने का नाटक कर रहा है।
तुम देनी नहीं हो सकते। तब देनी से काफी ज्यादा समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वॉट इसकी बात को जरा भी नहीं मानता और अपने गांव को बुलाकर इसे यहाँ से निकलवा देता है। उसके जाने के बाद जॉय से बोलती है कि वह लड़का सच में डैनी की तरह दिख रहा था और साथ ही वह उसकी तरह बातें भी कर रहा था। पर व्हाट्सएप समझाता हुआ बोलता है कि ऐसा नहीं हो सकता। अब हम दे नहीं रहे को देख पाते हैं जो कि उस कंपनी से निकलने के बाद एक घर के पास जाता है जो कि लॉक था और इसी वजह से यह वहां की विंडो पर एक बहुत ऊंची जंप लगाकर वहां पर चढ़ जाता है। अभी घर के चप्पे चप्पे के बारे में डैनी को पहले से पता था क्योंकि दरअसल कुछ साल पहले तक यह घर इसके मम्मी पापा का ही हुआ करता था, पर क्योंकि वह दोनों मर गए थे तो इसी वजह से यह घर जॉय के नाम पर हो गया था। बेनी अंदर पहुंचकर देखता है कि वहां पर ही कुत्ता है और अब तक यह कुत्ता ही से नुकसान न पहुंचाए। इसी वजह से डैनी डाइट्स के पास जाता है और इसे कुछ बोलता है, जिसके बाद ही कुत्ता चुपचाप बैठ जाता है। अब इस कुत्ते के शांत होने के बाद डैनी इधर उधर घूमने लगता है और अपने पास की मेमोरी इसमें खो जाता है, जिसमें कि हम लोग देख पाते हैं कि डैनी बोर्ड और जॉय तीनों बैठकर खेल रहे थे, पर क्योंकि वह शुरू से ही डैडी को पसंद नहीं करता था, इसी वजह से यहाँ पर भी इसको परेशान कर रहा था। अब जब चीन वापस से प्रेजेंट में आता है तो हम लोग डैनी को एक पार्क में बैठकर गाने सुनते हुए देख पाते हैं, लेकिन तभी यहाँ पर एक होमलेस पर्सन आता है जिसका नाम की भी गया था, जिसके पास चेक आईफोन था जो कि इसे थोड़ी देर पहले ही कचरे के डब्बे में से मिला था। इसीलिए डैनी अपने बारे में इसे कुछ सर्च करने के लिए कहता है। इंटरनेट पर लिखी इंफॉर्मेशन के हिसाब से यह पता चलता है कि डैनी डैनी और उसकी फैमिली पंद्रह साल पहले हिमालय की एक प्लेन क्रैश में मारी गई थी, जिसके बाद उनकी बॉडी इस तक नहीं मिली और अब इस बात को जानने के बाद ढानी को काफ़ी ज़्यादा दुख होता है और यह सोचने लगता है कि आखिरकार अब यह बाकी सब कोई यकीन कैसे दिलाएगी। यही डाइनिंग है। अब आगे के सीन में हम लोग देख पाते हैं कि अगले दिन यानी उसी घर के सामने जाता है और अब जैसे ही जॉइन उस घर में से बाहर आती है तो तनी उसके पास जाकर उसे अपने बारे में बताने की कोशिश करने लगता है। यह इसे फास्ट ही काफ़ी सारी मेमोरीज याद दिला आता हुआ बोलता है कि नहीं नहीं रेंट हूँ। इस पर जवई से बोलती है कि यह सारी इन्फॉर्मेशन इंटरनेट पर अवेलेबल है, कोई भी जाकर वहां से इस इंफॉर्मेशन को पता कर सकता है। और साथ ही जवई इसे यहाँ से भेजने के लिए पुलिस की धमकी तक देती है और कहती है कि थोड़ी ही देर में मेरा गाड़ी यहाँ पर मेरी गाड़ी लेकर आता होगा और यकीन मानो कि अगर उसने तुम्हें मेरे साथ देख लिया तो तुम्हारा अंजाम बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा। इस बात को सुनने के बाद डैनी मुंह लटकाकर यहाँ से जाने लगता है। अभी रोड क्रॉस करते वक्त एक टैक्सी से टकराने ही वाला था कि टैक्सी के टकराने से पहले ही है उस टैक्सी के ऊपर से साइड फ्लिप मारता हुआ निकल जाता है। यह सब देखने के बाद जो है काफ़ी ज़्यादा शौक हो गई थी और सोच रही थी कि कोई इंसान इतनी ऊंची साइड फ्लिप कैसे मार सकता है। अब दिल्ली यहाँ से जाने के बाद एक पार्क में अपने मार्शल आर्ट की प्रैक्टिस कर रहा था कि इतने में ही यहाँ पर एक लड़की आती है जो कि इसे इस तरह से प्रैक्टिस करते देखकर यहाँ पर इसे कुछ पैसे देने लगती है। अब यह इसके बॉक्स में पैसे डालने के बाद अपने दोनों सेंटर के पैम्फलेट लगा रही थी। इतने में ही डैनी वह पैसे उठाकर इसके पास आता है और इससे कहता है कि मैं कोई भिखारी नहीं हूँ, मैं बस अपने मार्शल आर्ट की प्रैक्टिस कर रहा था। लेकिन कॉल वह पैसे वापस लेने से मना कर देती है और यहाँ से जाने लगती है। तब डेनिस के पास आते हुए इससे कहने लगता है कि मैं तुम्हारी ड्यूटी सेंटर में कुछ काम कर सकता हूँ।
जवाब में कॉलोनी से बोलती है कि मुझे माफ करना पर मेरे दोस्त सेंटर में तुम्हारे लायक कोई भी काम नहीं है। वही हम लोग जॉय को देख पाते हैं जो कीवत को इन सभी चीज़ों के बारे में बता रही थी और कह रही थी कि शायद हो सकता है कि वह सच में डैनी रेंट हो। जवाब में वर्ड बोलता है कि उस आदमी का हमें कुछ करना पड़ेगा। वह बंदा बस हमारी इमोशन के साथ खेल रहा है क्योंकि वह जानता है कि उस दिन प्रियंका इसमें हमने अपने एक बहुत अच्छे दोस्त को खो दिया और वह बस हमारे पैसों के ऊपर कब्जा करना चाहता है। इस बात को सुनने के बाद जॉय वापस से वर्ड की बात उसे कन्विंस हो जाती है। लेकिन अब जब वोट वापस अपने घर जा रहा होता है तो हम लोग देख पाते हैं कि इसकी गाड़ी में डैनी रेंट पहले से ही मौजूद है, तो फिर से वापस से सब कुछ याद दिलाने की कोशिश करने लगता है। अलवर डिस्टेंस डरता और अपनी गाड़ी में से निकाल कर इसके ऊपर पॉइंट कर देता है। अब यह सब देखने के बाद डैनी काफी ज्यादा गुस्से में आ गया था। इसी वजह से यह पहले तो वोट को वार्निंग देता है, पर जब वडगर नीचे नहीं करता तो डैनी पलक झपकते ही उसके हाथ से गंज लेता है और उल्टा उसी के ऊपर पॉइंट कर देता है। पर क्योंकि डैनी यहाँ पर इसे मारने के लिए नहीं आया था, इसी वजह से यह गन को साइड में पैदा हुआ गाड़ी ड्राइव करने लगता है। इससे बोलने लगता है कि मुझे बताओ कि आखिरकार मेरी फैमिली के साथ क्या हुआ था। जवाब में वर्ड बोलता है कि तुम्हें हमारी कंपनी में से एक फूटी कौड़ी तक नहीं मिलेगी। इस पड़ा नहीं बोलता है कि मैंने तो पैसों की बात ही नहीं करी, मुझे बस मेरी फैमिली के बारे में जानना है। यह सब बोलता हुआ डैनी काफी स्पीड में गाड़ी चला रहा था। इसी वजह से वर्ड की फटके हाथ में आ जाती है और यह बताने लगता है कि डैनी जॉइंट की फैमिली पंद्रह साल पहले एक दिन प्रेस में मारी गई थी। साथ ही बॉडी से बोलता है कि अगर तुम असली डैनी सेंट हो तो अपना डीएनए टेस्ट दो या तो फिर अपना फिंगरप्रिंट टेस्ट करवाओ। जवाब मिला नहीं बोलता है कि जिस वक्त मेरी फैमिली का एक्सीडेंट हुआ तब मैं सिर्फ दस साल का था और क्योंकि उस वक्त मैंने अपना फिंगरप्रिंट टेस्ट नहीं करवाया था तो इसी वजह से कोई भी रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है। पार्टी में अब मेरा कोई भी रिश्तेदार जिंदा नहीं है, इसी वजह से मेरा डीएनए टेस्ट भी पॉसिबल नहीं हो सकता। यह सब सुनने के बाद बॉडी से वापस से टोंट करने लगता है। इसी वजह से गुस्से में गाड़ी की स्पीड तेज कर देता है और अभी एक बैरियर से टकराने ही वाली थी कि तभी डैनी को पास भी कुछ भेजना चाहते हैं, जिसमें कि हम लोग देख पाते हैं कि डैनी का प्लेन क्रैश होने वाला है और इसकी मम्मी से शांत करवाने की कोशिश कर रही हैं। अब यह सब याद आते ही डैनी तुरंत ही उस गाड़ी को रोक देता है और यह काफी ज्यादा घबरा गया था। इसी वजह से यह सॉरी बोलता हूँ, वह यहाँ से चला जाता है। अब जान यहाँ से जाने के बाद वापस से परेशान होकर पार्क में बैठा हुआ था। तभी उसके पास भेजा लाता है जो किससे बातें करते हुए इसका पर्पस पूछता है। जवाब में डैनी से बताता है कि इसका पर्पस सिर्फ इतना ही है कि यह कुंदन को प्रोटेक्ट कर चला कि राखी सावला को सेक्रीफाइस बेकार ना जाए। अब इस बात को सुनने के बाद भी कल हंसने लगता है क्योंकि इसके समझ में कुछ भी नहीं आया था। तभी डैनी कुछ सोचता है और वह उसे दोजो सेंटर में पहुंच जाता है, जिसके की पैम्फलेट सुबह कॉलेज भी लगा रही थी। अब यहाँ पर पहुंचने के बाद यह कॉलेज से बोलता है कि मैं यहाँ के मास्टर को चैलेंज करना चाहता हूँ। जवाब में कॉलिंग बोलती है कि मैं यहाँ की मास्टर हूँ और मैं तुम्हारा चैलेंज एक्सेप्ट नहीं करती थी। यह सुनने के बाद डैनी शांत हो जाता है। तब डैनी से बोलता है कि मैं यहाँ पर बच्चों को कुंफू सिखा सकता हूँ। इसीलिए कॉलिंग से पूछती है कि तुम मुझे बताओ तुमने कुंफू कहाँ से सीखा है।
जवाब में दिल्ली से कुल्लू इनका नाम बताता है, पर क्यों किया ऐसी कोई जगह जहां पर एवरेस्ट करती ही नहीं थी। इसी वजह से कॉल इनको इसकी बात पर यकीन नहीं होता और इससे लगता है कि यह मजाक कर रहा है और यही सब सोचते हुए कॉलोनी से यहाँ से जाने के लिए बोलती है। पर इसके जाने से पहले यह इसे एक जोड़ी शूज भी देती है, जिसके लिए डेनिश का शुक्रिया करता है और चुपचाप यहाँ से चला जाता है। अभी नीचे बैठकर सोचते हैं नहीं रहा था कि इतने में ही यहाँ पर वर्ड का गार्ड चैनल पहुंच जाता है, जो कि अपने कुछ घूमने दोस्तों के साथ आया हुआ था और यह डैनी को देखते ही इसके ऊपर हमला कर देता है। पर क्योंकि मैंने भी लड़ाई में काम नहीं था, इसी वजह से यह चैनल को मारता पीटता हुआ यहाँ से भागने की कोशिश करने लगता है और भागने के दौरान ही इसके सामने एक ऊंची दीवार आती है, जिसे कि ये कुछ ही पलों में पान जाता है। वह इसके पीछे अभी भी कुछ काट थे, इसी वजह से उनमें से एक के ऊपर फाइव पॉलिटिक्स से हमला करता है और उसे बेहोश कर कर यहाँ से एक भीड़ वाले इलाके में पहुंच जाता है। इसकी इसकी को कॉलोनी भी देख लिया था, जो कि यह शब्द रानी को बहुत अच्छे मार्शल आर्ट आते हैं। अब यहाँ से एक भीड़ वाले इलाके में पहुंचा रहा था, जहां पर पहुंचने के बाद यह एक मास्टर खरीदता है और धीरे धीरे उन सभी गार्ड को मारने लगता है। अभी थोड़ी देर में सभी लोगों को मारने के बाद शाम को मारते हुए इससे पूछने लगता है कि आखिरकार तुम्हें भेजा किसने है। जवाब में स्वामी इसको बोर्ड का नाम बताता है और इस बात को सुनने के बाद डैनी काफी ज्यादा शौक में आ गया था और इसीलिए अब यह यहाँ से चला जाता है। वही हम लोग बोर्ड को देख पाते हैं, जो कि अपने ऑफिस से निकलने के बाद एक सीक्रेट बिल्डिंग के अंदर जाता है, जो किसी के नाम पर इसने खरीदी हुई थी। अब रोज बिल्डिंग में घुसकर एक लिफ्ट से ऊपर की तरफ जाता है और यह एक सीक्रेट डोर के पास पहुंचता है, जहां पर गेट के बाहर एक हैंड स्कैनर लगा हुआ था। अब जैसे ही यह इस पर अपना हाथ रखता है, वैसे ही वह गेट खोल जाता है। अब बोर्ड के अंदर जाने पर हमें पता चलता है कि यहाँ पर हेरोल्ड से मिलने आया हुआ है, जो कि अभी भी है, पर इसने अपने मरने की झूठी खबर बाहर फैला रखी है। अब यहाँ पर बोर्ड हेरोल्ड को देने के बारे में सब कुछ बताना चाहता था और यही सारी चीजें पहले से ही हेरोल्ड को पता थी, जिस वजह से यह खुद भी बहुत ज्यादा परेशान था, क्योंकि इसे समझ में नहीं आ रहा था कि वह जिंदा कैसे बच गया और चलो मान लो वह बच भी गया तो उसने मार्शल आर्ट कहाँ से सीखे और यही सारी चीजें यह वर्ड को पता करने के लिए बोलता है। हाथी जैसे यह भी बोलता है कि तुम्हें सिर्फ उतना ही करना है जितना कि मैंने कहा है, जैसे कि हमेशा करते आए हो। अभी इस बात को सुनने के बाद बोर्ड हाँ में सर हिलाता हुआ यहाँ से चला जाता है। वही हम लोग देनी को देख पाते हैं, जो कि जब पार्क में पहुंचता है तो यहाँ पर भी जल को देखता है, जो कि बहुत ज्यादा नशे कर कर यहाँ पर सोया हुआ था और इस चीज को देखने के बाद डैनी समझ नहीं पाता कि अभी से कैसे उठाया जाए। तब यह भी गल के हाथ में एक कालिकन का टैटू नोटिस करता है, जिसे देखने के बाद यह सोचने लगता है कि आखिरकार इस टैटू का क्या मतलब है। अब यहाँ से अगले दिन से नाता है और हम लोग देख पाते हैं कि डैनी वापस सैंड एंटरप्राइजेज में घुस गया है। अब थोड़ी देर बाद जब जब यहाँ पर आती है तो यह डैनी को अपने ऑफिस में पार्टी है और अभी से पूछती है कि आखिरकार तुम यहाँ तक कैसे पहुंचे। जवाब में टेनिस से बोलता है कि यह मेरे दूसरे घर जैसा है और इसी वजह से मुझे यहाँ के सारे इंच और सारे आउट पता है। यह बात सुनने के बाद जॉय काफी ज्यादा शौक थी और वह अपने घर पर बुला ले ही वाली थी कि डैनी इसे अपनी बातों से किसी भी तरह कन्विंस कर लेता है कि यह थोड़ी देर से बात करें और अपनों की जो इस बार सच में कन्विंस हो गई थी तो इसी वजह से दिल्ली से बात करने के लिए मान जाती है और इसके लिए कॉफी बनाकर इसे देती है।
अब डैनी कॉफ़ी पीते हुए जॉय को पिछले रात के एक्सीडेंट के बारे में बताने लगता है कि उसने शैनन को इसे मारने के लिए भेजा था। इस पर जो है काफ़ी ज़्यादा शौक थी और इसी वजह से बोलती है कि वह सारी चीज़ें अभी छोड़ो, मुझे पहले यह बताओ कि आखिरकार तुम उस दिन क्लास में कैसे बचे। अब इस बात को सुनने के बाद डैनी उस दिन के बारे में सोचने लगता है और जॉय को थोड़ा थोड़ा बताने लगता है। अब एनी इंसिडेंट के बारे में याद करिए पाया था कि तभी इसको कुछ होने लगता है और इसे समझ में आता है कि यह सब जॉय की एक चाल थी और उसने कॉपी में कुछ मिलाया हुआ था। यह कि समझ में आते ही डैनी तुरंत खड़ा हो जाता है। जब तक डैनी को यह समझ में आता है तब तक इसकी आंखों के सामने दुबलापन छा गया था। अब यह उस दुबलेपन में अपने सामने बोर्ड और जॉय दोनों को देख पाता है और उन दोनों में इसे वह दो माइक दिखते हैं जिन्होंने इसकी जान बचाई थी। जब डैनी की आंखें वापस से खुलती है तो यह अपने आप को एक मेंटल एसाइलम में पाता है जहां पर ही इसे बांध कर रखा हुआ था। अब यह होश में आया ही था कि तभी डॉक्टर से वापस से बेहोश कर देता है। अब बेनी के सपने में हम उस इंसिडेंट को देख पाते हैं जब इसका प्लेन क्रैश हुआ था। वहां पर डैनी और उसके मम्मी पापा बहुत ज्यादा ही घबराए हुए थे क्योंकि यह समझ गए थे कि शायद ही इनका आखिरी दिन है। तब डैनी के पापा और डैनी की मम्मी दोनों ही डैनी को आखिरी बार आई लव यू बोलते हैं और इतने में ही इनका प्रिंट जाकर हिमालय की चोटियों से टकरा जाता है। और इस एपिसोड के लास्ट सीन में हम लोग डैनी के आईपॉड जिसको वह हमेशा अपने पास रखता है उसको बर्फ में पड़ा हुआ देखते हैं और इसी के साथ शानदार एपिसोड का अंत होता है।